अगर आप Apple Pencil के अल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं तो हमारे पास एक बेस्ट चॉइस है। तो हम इसे अनबॉक्स करते हैं। इसका नाम है TinyMOOSE। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उसको फॉलो करके आप इसके ऑफिशियल website पर जा सकते हैं या फिर अमेज़न से ले सकते हैं। आप अमेज़न एस ए यानी कि Saudi Arabia में ले सकते हैं आप इसे। india में अवेलेबल है या नहीं हमको नहीं पता। तो जैसे ही अनबॉक्स करते हैं तो यहाँ पे एक स्लैब मिलता है जो कि काफ़ी अच्छी फील एंड क्वालिटी है, रबराइज्ड है लेकिन क्वालिटी अच्छी है। इसमें आप अपने pencil को स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद कुछ डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं जिसमें सेटअप करने का तरीका, कनेक्ट करने का तरीका पूरा दिया गया है। हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस वीडियो को पूरा देखने के बाद। यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिया गया है जिसको आप स्कैन करके आप इसके इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब इसके website पर जा सकते हैं और इसकी जानकारी और ज़्यादा ले सकते हैं। उसके बाद एक स्टिकर मिलती है जैसे कि apple के प्रोडक्ट्स में मिलती है TinyMOOSE की, आप इसे कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ टिप दी गई है, अगर आपकी टिप घिस के ख़त्म हो जाती है यानी ख़राब हो जाती है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एक type A to type C cable मिलता है जिससे कि आप अपने इस pencil को चार्ज कर सकते हैं। उसके बाद फाइनली आते हैं हम अपने apple की pencil, सॉरी apple की नहीं, TinyMOOSE की pencil की तरफ, जो कि काफ़ी प्रीमियम फील होती है और इसकी वेट भी अच्छी है। आपको इससे नोट लेने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और कहीं भी ऐसी फील नहीं होगी कि ये apple की ओरिजिनल pencil नहीं है। यहाँ से आप इसे ओपन करेंगे और यहाँ से आप इसकी टिप को बहुत ही आसानी से चेंज कर सकते हैं। आपको फील नहीं होगी कि ये डुप्लीकेट या फिर अल्टरनेटिव है, हालांकि बहुत अच्छी अल्टरनेटिव है इसकी। यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं। अभी हमने आ, कुछ दिन इसे यूज़ किया, वन वीक, सात से दस दिन हमने यूज़ किया। अब हम इसे टेस्ट करते हैं और अब हम इसकी रिव्यू आपके साथ शेयर करते हैं कि ये किस तरह काम करता है। यहाँ पर डबल टैप करते ही ये ऑन हो जाती है और अगेन डबल टैप जब करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगी। यहाँ से हम नोटपैड को ओपन करते हैं। उसके बाद से एक नया पेज लेने के बाद हम यहाँ पर कुछ लिख के देखते हैं। यहाँ से आप कोई भी पेन सेलेक्ट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, जैसे कि ओरिजिनल में सेलेक्ट करते हैं आप। यहाँ से आप देख सकते हैं कि एकदम फील जो है apple वाली ही दे रही है। हालांकि ये कोई चीप ज़्यादा नहीं है, आप नहीं बोल सकते हैं। इसकी प्राइस मतलब अच्छी खासी है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, उसे फॉलो करके आप चेक कर सकते हैं। तो आइए यहाँ पर हम कुछ लिख कर देखते हैं। pencil और कलर सेलेक्ट करने के बाद से आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसमें सबसे ख़ास बात, अच्छी बात यह है कि आपके हाथ के पंजे का, हथेली का इस पर निशान नहीं आती है लिखते वक्त। अगर आप अपने हथेली से लिखने की कोशिश करेंगे तो ये नहीं लिखी जाएगी जब तक कि आप pencil का यूज़ ना करें। pencil को अगर ऑफ़ करके आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप pencil का यूज़ ऑफ़ करके नहीं कर सकते हैं और कोई भी लैग नहीं दिखने को देखने को मिलेगा आपको, जैसे कि फील हो कि कोई चीप सा आप pencil यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि लैग आपको इसमें बिल्कुल फील नहीं होता है। और लिखते वक्त आपको ज़रा सा भी ऐसे समझ में नहीं आएगी कि आप ये कोई टैब पर लिख रहे हैं, ऐसा लगेगा, फील होगा कि पेपर पर लिख रहे हैं, क्योंकि लैग बोल के इसमें कोई भी चीज़ नहीं है। क्योंकि मैंने इसे लास्ट वन वीक से टेस्ट किया हूँ। वन वीक टेस्ट करने के बाद मैं आपको ये रिव्यू दे रहा हूँ, क्योंकि आपको बताना ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अगर अल्टरनेटिव में जाते हैं तो आपको कैसी फील आती है लिखते वक्त। ये वेट में अच्छी खासी है तो इसीलिए आपको एकदम पेन जैसी लगेगी। अगर मैं यहाँ पर डबल टैप करता हूँ तो ये ऑफ़ हो जाती है और अगेन डबल टैप करता हूँ तो ये ऑन हो जाती है। और उसके बाद से अगर हम ऑफ़ करके अगर इसको लिखने की कोशिश करते हैं तो देख सकते हैं कि इससे नहीं लिख सकते हैं आप। लेकिन अगर जैसे ही आप ऑन करते हैं, ऑन करने के बाद, ऑन हो जाने के बाद आप इससे अगर लिखते हैं तो बहुत ही आसानी से आप इसे लिख सकते हैं। कंपनी का दावा है 10 घंटे तक आप कंटिन्यू इससे नोट ले सकते हैं एक बार चार्ज करने के बाद, और 10 घंटे बाद अगेन आपको चार्ज करनी पड़ेगी। इसमें आप अपने pencil को बहुत ही आसानी से अपने टैब में चिपका सकते हैं, यानी कि जैसे ओरिजिनल में चिपक जाती है pencil, लेकिन चार्ज सिर्फ नहीं कर सकते हैं आप, चार्ज नहीं होगी इससे। आपको चार्ज करने के लिए यूएसबी सी का सहारा लेना पड़ेगा, यानी यूएसबी सी केबल को इसमें डायरेक्ट प्लगिंग करके आप इसे चार्ज कर सकते हैं। जैसे कि ओरिजिनल आपको टच होते ही आपके टैब में चार्ज हो जाती है, वैसे इसमें नहीं हो सकती है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर आपको ये इस pencil को ख़रीदना है तो डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके आप ख़रीद सकते हैं। Thank you for watching. मिलते हैं इस तरह के आप दूसरे वीडियो में। आप अपना ख्याल रखें और इस तरह के दूसरे वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और उनके साथ शेयर करें जिनको इनकी ज़रूरत है।